Question 3 है, in each case decide whether they are rational और नॉट। ठीक है, आपको तीन केस दे रखे हैं, उसमें आपको चेक करके बताना है क्या वो रैशनल है या नहीं है। अगर वो रैशनल है, ठीक है, तो उनकी जो पी वाई क्यू की फॉर्म होगी उसमें जो क्यू है उसके प्राइम फैक्टर के बारे में आप क्या कह सकते हैं। ठीक है, पहले तो आपको ये बताना है क्या वो रैशनल है या नहीं है। तो ये डेसिमल एक्सपेंशन दिए हुए हैं। डेसिमल एक्सपेंशन में तीन तरह के केस होते हैं। पहला केस होता है टर्मिनेटिंग, जो ये केस दिख रहा है। दूसरा होता है नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग, टर्मिनेट नहीं हो रहा होता है लेकिन बार बार रिपीट हो रहा होता है। तीसरा केस होता है नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग। ठीक है, तो जो पहले दो केस हैं वो होते हैं रैशनल नंबर के। तीसरा जो non terminating non repeating case होता है वो होता है इरेशनल नंबर का। तो हमको क्या करना है, रैशनल नंबर के प्राइम फैक्टर के बारे में बोलना है अगर वो पी वाई क्यू के फॉर्म में हो। ठीक है, ये वाला केस तो सीधे सीधे सेकंड केस रिजेक्ट हो जाता है क्योंकि ये क्या है, नॉट रैशनल नंबर, ये रैशनल नंबर है ही नहीं, तो इसके बारे में हम बात नहीं करेंगे। बात आती है इन दोनों की। ठीक है, इसका डेसिमल एक्सपेंशन क्या दिख रहा है आपको, टर्मिनेटिंग। तो थ्योरम 1.5 से आप क्या कह सकते हैं, किसी रैशनल नंबर का अगर डेसिमल एक्सपेंशन टर्मिनेटिंग होगा तो उसका जो क्यू होगा उसका प्राइम फैक्टराइजेशन, उसके जो प्राइम फैक्टर होंगे उसको वो किस फॉर्म में होंगे, 2 की पावर एन इंटू 5 की पावर एम। तो इससे हम क्या कह सकते हैं, क्योंकि ये जो डेसिमल एक्सपेंशन है ये टर्मिनेटिंग है, इसलिए इसकी जो पी बाई क्यू के फॉर्म में जो क्यू होगा वो किस फॉर्म में होगा, 2 की पावर एन इंटू 5 की पावर एम। तो हम ये कह सकते हैं क्यू या तो फैक्टर हो सकता है किसका, 2 का या 5 का या फिर दोनों का। तीन केस हो सकते हैं ना, या तो 2 की पावर 0 इंटू 5 की पावर समथिंग हो सकता है, या फिर 2 की पावर समथिंग इंटू 5 की पावर 0 भी हो सकता है, या तीसरा केस दोनों की पावर 0 के अलावा कुछ हो सकती है, कोई भी इंटीजर। ठीक है, थर्ड पार्ट है जिसमें नॉन टर्मिनेटिंग लेकिन रिपीटिंग है। तो नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग के केस क्या होता है, इसमें क्या होगा, जो फैक्टर होंगे, क्योंकि ये स्टैंडर्ड फॉर्म है, ठीक है, जो स्टैंडर्ड फॉर्म को सेटिस्फाई नहीं करता है जो रैशनल नंबर, इसका मतलब उसमें क्या होता है, जो क्यू है, हम क्या कह सकते हैं, जो रैशनल नंबर में जो क्यू है उसमें जो क्या होगा, क्यू के जो फैक्टर होंगे वो क्या होंगे, टू की पावर एन इंटू फाइव की पावर एम भी हो सकते हैं, साथ ही साथ इसके साथ कोई और एक्स्ट्रा टर्म भी हो सकता है, या तो सेवन हो सकता है, थ्री हो सकता है, कुछ और भी हो सकता है, ठीक है। तो जो इसमें प्राइम फैक्टर होंगे वो क्या होंगे, टू, फाइव और टू और फाइव के अलावा और भी कुछ हो सकते हैं। तो हम इसके प्राइम फैक्टर के बारे में क्या कह सकते हैं, क्योंकि कि इसमें फाइव के टू और फाइव के अलावा और भी फैक्टर हो सकते हैं, ठीक है। तो ये था क्वेश्चन नंबर थ्री और इसी के साथ आपकी एक्सरसाइज 1.3, 1.4 कंप्लीट होती है और पहला चैप्टर फिनिश होता है।